तो चलिए प्यारे छात्रों, यहाँ पे आपका वो वीडियो आ चुका है जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था। क्लास आपका देखिए सातवीं का विषय आपका गणित का पूरा का पूरा आपका रियल क्वेश्चन पेपर। तो देखिए सेट ए का पेपर है, पूर्णांक आपका साठ अंकों का है, कुल प्रश्न आपके चौबीस है। एक एक क्वेश्चन के आपको आंसर प्रोवाइड कराएंगे। मेरे पास देखिए आपका सारे क्वेश्चन है, तो आपको एक एक क्वेश्चन आपको बता दिया जाएगा और इनके आपके आंसर भी आपके प्रोवाइड किए जाएंगे। देखिए आपके सभी के मेरे पास यहाँ पे लिखित आंसर है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज के इस पेपर में यहाँ पे गर्दा मचाते हैं और आपको एक एक क्वेश्चन यहाँ पे रट लेना है। आपको इसमें डाउट नहीं करना है कि सर आप रियल नहीं दे रहे हैं, बिल्कुल आपको यहाँ पे मिल रहा है रियल पेपर और साथ में आपका पूरा सोल्यूशन। ठीक है, तो चलिए देते हैं। सबसे पहले देखिए आपके कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे हैं, अंकों और शब्दों में आपको रोल नंबर यहाँ पे भर लेना है, शाला का नाम, डाइस कोड, परीक्षा का केंद्र और परीक्षा का आपको दिनांक यहाँ पे भर लेना है। और इसके बाद आपका देखिए कुछ आपके यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए। सबसे पहले आता है यहाँ से कार्य करना प्रारंभ करें। पहला क्वेश्चन आपका दिए, देखिए लिखा है यहाँ पे बहुविकल्पी क्वेश्चन एक से लेकर आपके दस तक क्वेश्चन निर्देश दिया है। प्रश्नों को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखना है और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक अंक निर्धारित किया गया है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न एक लिखा है दो परसेंट का दशमलव रूप क्या होगा। ऑप्शन दिया है zero point zero two two, zero point two, zero point zero two और जीरो पॉइंट ट्वेंटी। ठीक है, तो देखिए दो परसेंट का आपका यहाँ पे जो आपका दशमलव रूप होगा तो आप जानते हैं क्या होगा, यहाँ पे आपको आंसर भी मिल जाएगा। देखिए जीरो पॉइंट जीरो टू इसका करेक्ट आंसर होगा, आप इसे कॉपी पर लिख लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन आता है दूसरा, एक क्रिकेट खिलाड़ी ने नौ पारियों में निम्नलिखित रन बनाए थे, उनसठ, पचहत्तर, उनतालीस, अड़तीस, सैंतालीस, बावन, एक और बीस और सौ। ठीक है, अब इनका परिसर ज्ञात करना है। परिसर क्या होता है, देखिए अधिकतम रेंज में आपको देखिए यहाँ पे आपको न्यूनतम को घटाना पड़ेगा। तो अधिकतम देखिए इसमें क्या लिखा है, यहाँ पे आपका हंड्रेड लिखा है। अब हंड्रेड में देखिए यहाँ पे आपका न्यूनतम क्या लिखा है, देखिए इसमें आपका एक है, तो एक घटा दीजिए, मतलब कि आपका यहाँ पे निन्यानवे आंसर आएगा। ठीक है, तो आप आंसर निन्यानवे करिए, ना तो आपका यहाँ पे देखिए क्या होगा, ना तो आपका यहाँ पे सैंतालीस होगा, ना ही आपका यहाँ पे एक होगा और ना ही यहाँ पे आपका सौ होगा। ठीक है, चलिए इसके बाद देखिए जैसे कि आपको क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया था दो परसेंट का दशमलव रूप, तो दो परसेंट करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे करना पड़ेगा दो में आपका देखिए परसेंट मतलब आपका होता है एक बटा आपको सौ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे करेंगे तो दो आपका है देखिए एक बटा पचास होगा और पचास का भाग देंगे एक में तो zero point zero two answer निकल कर आ रहा है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर आपका तीसरा लिया है थ्री वाई प्लस वाई बराबर चौवालीस में वाई का मान क्या होगा। तो देखिए ये क्वेश्चन आपका बहुत सिंपल है, करना कैसे, देखिए थ्री वाई बराबर चौवालीस माइनस आपका पाँच करेंगे, पक्षांतर करेंगे तो, तो आपका उनतालीस आएगा। और देखिए उनतालीस में आप जब आपका वाई का मान निकालेंगे तो वाई का मान इसके साथ आपका थ्री मल्टीप्लाई है तो तीन आपका उनतालीस में भाग चल जाएगा, तीन का तो आपका निकलेगा तेरह तिया उनतालीस। तो देखिए आपको तेरह आंसर यहाँ पे मिल रहा है। और ऑप्शन में देखिए लिखा है ना डी नंबर पर तेरह। बाकी आपका ना तो यहाँ पे छः होगा, ना ही आपका चौदह होगा और ना ही आपका यहाँ पे तीन होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है चौथा नंबर, सैंतालीस परसेंट का पूरक कोण क्या होगा? तो देखिए पूरक कोण होता है और एक होता है संपूरक कोण, ठीक है। तो पूरक कोण हमेशा आपका 90 डिग्री के बराबर होता है। तो देखिए जब आपका सैंतालीस डिग्री लिखा है तो 90 में आप सैंतालीस माइनस करेंगे तो आपका यहाँ पे निकल कर आएगा देखिए 40 आपका थ्री डिग्री हो जाएगा। और अगर संपूरक पूछता तो 180 में हम आप क्या करते थे, माइनस कर देते तो आपका यहाँ पे संपूरक निकल जाता। अब देखिए आंसर की अगर मैं बात करूँ 135 दिया है, सैंतालीस तो होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि इक्वल होगा, 90 आपका समकोण होता है और 43 आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा यहाँ पे इसका पूरा कोण। अब देखिए इसके बाद क्वेश्चन दिया है पांचवा, समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने वाली भुजा क्या कहलाती है? तो अगर मैं बात करूं, देखिए समकोण त्रिभुज की बात करूं तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि भाई साहब आपका ऐसा होता है समकोण त्रिभुज। देखिए आप ड्रा करेंगे तो आपका ऐसा बनेगा। अब इसमें से देखिए आपका जो ये होता है ये आपका 90 डिग्री होता है और यहाँ पे पूछा गया है इसके सामने की भुजा, तो सामने की भुजा इसे कर्ण कहते हैं और आपका इधर आपका होता है लंब होता है और आपका नीचे होता है आधार, ठीक है। अब पूछा क्या है, यहाँ पे पूछा है कि आपका यहाँ पे समकोण के सामने वाली, तो देखिए आपका यहाँ पे कर्ण होगा, तो आपको आंसर यहाँ पे कर्ण आपको आंसर करना है, बाकी तो आपका लंब भी नहीं होगा, आधार भी नहीं होगा, ना तो आपका यहाँ पे भुजा होगा। चलिए इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका आता है छः नंबर, लिखा है जीरो पॉइंट जीरो नाइन का प्रतिशत में आपको मान बताना है। अब जीरो पॉइंट देखिए प्रतिशत में मान आपको करना पड़ेगा तो सौ का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो पॉइंट में देखिए आपका पे मल्टीप्लाई करिए तो आपका यहाँ आएगा देखिए नौ सौ आया। अब यहाँ पे देखिए दो आपका दस अंकों के बाद आपका पे दशमलव लगा है तो आप लगा दीजिए यहाँ पे, तो आपका नाइन देखिए आपका परसेंटेज आ जाएगा। आंसर देखिए किसमें दिया है, ए नंबर में नाइन परसेंट, नाइन्टी तो होगा नहीं, जीरो पॉइंट नाइन परसेंट भी नहीं होगा और लास्ट वाला भी नहीं होगा, यानी आपका answer A number correct answer हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन आपका देखिए सातवां लिखा है माइनस टू का योज्य प्रतिलोम आपको बताना है। तो देखिए योज्य प्रतिलोम क्या होता है, आपका यहाँ पे उल्टा होता है। तो जब आपका माइनस टू लिखा गया है तो आप इसे उल्टा करेंगे तो आपका देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ये आपका प्लस में है तो आपका उस माइनस में है तो आपका यहाँ पे प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो आपका प्लस टू करना पड़ेगा, तो आप लिख दीजिए आपका देखिए एक बटा दो लिखा है तो ये होगा नहीं, माइनस एक बटा दो भी नहीं होगा, जीरो भी नहीं होगा, आंसर आपका राइट होगा ए नंबर करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन देखिए आठवां, विषमबाहु त्रिभुज में सममित रेखाओं की संख्या क्या होगी? तो देखिए आपका जो आपका विषमबाहु क्या होता है, सभी के आपके देखिए अलग अलग होंगे भुजाएं, ठीक है। तो इसमें आपका सममित देखिए आपका कोई भी नहीं बनेगा, तो आपको इसमें देखिए ना तो आपका तीन होगा, ना ही आपका एक होगा, ना ही आपका दस, यानी आपका राइट आंसर आपका इसमें शून्य हो जाएगा। चलिए इसके बाद देखिए क्वेश्चन आता है आपका पे कौन सा हो गया आठवां। इसके बाद आपका ये दिया है नौ नंबर, यदि घूर्णन के बाद वस्तु की स्थिति के अनुसार पहले जैसी स्थिति दिखाई देती है तो उसे कहते हैं घूर्णन सममिति, घूर्णन का कोण, घूर्णन का केंद्र, उपरोक्त में से कोई नहीं। अब अगर मैं आंसर की बात करूं तो यदि घूर्णन के बाद वस्तु स्थिति के अनुसार पहले जैसी आपका दिखाई देती है तो उसे कहते हैं घूर्णन सममिति कहते हैं, ठीक है। तो आपको आंसर भी आपको यहाँ पे ए नंबर पर लगाना पड़ेगा, आप लगा दीजिएगा। इसके बाद देखिए, तो देखिए यहाँ पे लिखा है समतल आकृतियों में कितनी विमाएं ठोस आकारों की कितनी विमाएं होती है। अब देखिए ऑप्शन में आपका लिखा है क्रमशः दो और तीन और दो और एक लिखा है, देखिए, और यहाँ पे तीन और एक। देखिए तो ठोस की बात कर रहा है और यहाँ पे तो आपको लिखना पड़ेगा क्रमशः दो और तीन, यहाँ पे आंसर आपको लिख देना है, ठीक है। आपका पहला नंबर यही आपका इसका आंसर होगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन ग्यारह से लेकर आपके बीस तक आंसर। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साफ साफ लिखा है नीचे दिए गए प्रश्न के उत्तर लिखिए, प्रत्येक के लिए आपको तीन अंक आपको दिए जाएंगे। पहला क्वेश्चन, राज एक घंटे में एक बटा सात काम करता है तो नौ बटे सात में कितना काम करेगा। देखिए जब आपका एक घंटे में कितना काम करता है, एक बटा सात काम करता है, तो बोल रहा है कि नौ बटे सात में कितना काम करेगा, तो आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा। देखिए तो देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन करना पड़ेगा, इसका सवाल की आंसर की बात करें तो जब एक घंटे में आपका काम करता है एक बटा सात करता है तो नौ बटे सात घंटे पूछा गया, तो नौ बटे सात को आप इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो नौ एक कम नौ और सात सत्ता उनचास, ठीक है। देखिए अब आपका नौ और आपका बटे उनचास हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको नौ बटे उनचास आपको इसमें आंसर लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आता है बारहवां क्वेश्चन, पांच क्रमागत पूर्ण संख्याओं का आपको माध्य ज्ञात करना है। अब देखिए पांच क्रमागत की बात कर रहा है तो क्रमशः लिखना पड़ेगा आपको। पूर्ण संख्या कहाँ से स्टार्ट होता है, पूर्ण संख्या आपका यहाँ पे होल नंबर जो आपका जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री और फोर लेना पड़ेगा। अगर बोलता प्राकृत संख्या तो आप एक से लेते, लेकिन आपका यहाँ पे पूर्ण संख्या की बात कर रहा है तो जीरो से लेंगे। और इनका देखिए माध्य मतलब क्या होता है, कुल आपका इन आंकड़ों का योग करना है, संख्याओं का योग और बटे आपका आंकड़ों की संख्या। तो देखिए टोटल आपका जीरो प्लस वन और टू करेंगे थ्री थ्री सिक्स और सिक्स फोर आपका टेन। और देखिए आंकड़ा कितना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्याएं हैं तो दस बटे पाँच करेंगे तो आपको आंसर यहाँ पे दो निकल कर आएगा। अभी इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन आपका यहाँ पे तेरहवा, तेरहवा क्वेश्चन दिया गया है, हल कीजिए थ्री एम माइनस फोर्टीन बराबर फोर। अब देखिए सिंपल सी बात है, चौदह आप जब इसमें क्या करेंगे, इसमें आप पक्षांतर कर दीजिए, चौदह को माइनस चौदह इधर आएगा तो आपको प्लस फोर्टीन हो जाएगा, तो चौदह प्लस आपका चार देखिए थ्री एम बराबर चार प्लस चौदह। अब इसमें देखिए थ्री एम बराबर आपका एटीन होगा, तो आपका देखिए एम का मान निकालेंगे तो अठारह में आपका तीन का भाग देना पड़ेगा और तीन छंग अठारह, यानी आपका एम का मान आपका सिक्स हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे नौ नंबर। नौ नंबर में आपका देखिए आपका इसमें ये आपका कौन सा हो गया, देखिए आपका यहाँ पे तेरहवा हुआ है। इसके बाद आपका होगा चौदह नंबर। तो नाइन्टी का आपका यहाँ पे पूरा कोण और आपका इसमें संपूरक कोण दोनों बनाना है। देखिए मैंने आपको बताया था कि भाई पूरा कोण आपका यहाँ पे नाइन्टी के इक्वल होगा, है ना, और संपूरक आपको किस लेना पड़ेगा, वन एट्टी लेना पड़ेगा। तो वन एट्टी में करेंगे, देखिए नाइन्टी का देखिए आप अगर मैं क्या करूँ पूरा करूँगा तो 90 में से देखिए आपका यहाँ पे हो जाएगा 180। अब इनकी बात कर रहा है, आपका इनका मान ज्ञात करना है। तो देखिए सिंपल सी बात है, पूरा कोण 90 का आपका पूरा कोण, तो 90 का पूरा कोण करेंगे तो 90 में से आपका 90 जाएगा, आपका जीरो डिग्री आएगा, ठीक है, समझ में आया। और इसके बाद अगर बात करें संपूरक का तो आपका 180 के बराबर होता है, तो 180 में आपका यहाँ पे 90 माइनस करेंगे तो आपका यहाँ पे 90 डिग्री आंसर आएगा। तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से आपको आंसर करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन पंद्रह में पाइथागोरस आपका सूत्र बताना है। तो पाइथागोरस आपका जो सूत्र होता है ना, तो यहाँ पे देखिए आपका कर्ण का जो आपका वर्ग होता है, कर्ण का वर्ग होता है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, ठीक है। मात्र आपको इतना लिख देना है, पूरे नंबर आपको तीन नंबर यहाँ पे मिल जाएंगे। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे देखिए ये लिखा है, इसमें आपका सिंपल सा आपको आंसर दिखाया गया है पाइथागोरस प्रमेय का। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका आएगा नेक्स्ट, मीना अपने वेतन से चार हज़ार रुपये बचाती है, यदि उसके वेतन का दस परसेंट है तो उसका वेतन कितना है। अब सिंपल है कि वो भाई आपका चार हज़ार रुपये बचा लेती है, अब उसका वेतन कितना है, दस परसेंट है, तो आपको लिखना पड़ेगा एक्स बटे दस बराबर किसके है, देखिए आपका चार हज़ार के बराबर है। तो एक्स का मान निकालेंगे यानी आपका टोटल कितना आएगा, वो कमाती है पूरे महीना का चालीस हज़ार कमाती है। अब चालीस हज़ार में जो है उसका दस परसेंट कितना बनेगा, चार हज़ार बनेगा, यानी कि उसका वेतन का आपका दस परसेंट जो है अगर टोटल निकाले तो उसका वेतन है आपका यहाँ पे चालीस हज़ार आपका हो जाएगा, और उसका बचाती कितना है, चार हज़ार मात्र आपका यहाँ पे बचाती है, तो आपको उसका वेतन लिख दीजिए चालीस हज़ार रुपये। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका नेक्स्ट आएगा, यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन निम्न की आपके तीन समतुल्य भिन्न बताना है। तो बहुत सिंपल है, देखिए दो बटे सात का आपका समतल भिन्न भिन्न का मतलब क्या होता है, इसमें आपका देखिए दो का आपका एक तो आपका हो गया है, अब टू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ऊपर भी और नीचे भी, तो दो दूनी चार हो जाएगा और सात दूनी चौदह। अब देखिए ऊपर आपका माइनस में आंसर है तो आपका इसमें भी आपको माइनस लिखना है, माइनस चार बटे चौदह हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए अगर मैं दूसरा आपका समतुल्य भिन्न निकालूँ तो अगर आप यहाँ पे टू ऊपर और टू नीचे कर दिए हैं, अगले वाले में थ्री ऊपर कर दीजिए और नीचे कर दीजिए, तो दो छिया छः आपका माइनस में और सात त्रिक आपका इक्कीस यहाँ पे आपका आ जाएगा माइनस छः बटे इक्कीस आएगा। और इसके बाद देखिए तीसरा निकालना है तो ऊपर और नीचे आपका यहाँ पे चार का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो चार दुनिया आपका आठ माइनस में और सात चौको आपका यहाँ पे अट्ठाईस होगा। तो आपको देखिए निकल गए तीन, पहले आपका माइनस चार बटे चौदह, दूसरा माइनस छः बटे इक्कीस और तीसरा हो जाएगा माइनस आठ बटे अट्ठाईस। तो आपको आंसर यहाँ पे करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका नेक्स्ट आता है, अट्ठारहवां क्वेश्चन, तो क्वेश्चन अट्ठारहवां को दिया गया है, समबहुभुज में सममिति आकृति होती है, तो बताइए वर्ग में कितने आपके सममित आकृति होती हैं। तो देखिए वर्ग की अगर मैं बात करूं तो वर्ग आपका यहाँ पे बराबर होता है, चारों भुजाएं आपके बराबर होंगे। तो इसमें आपका पूछ रहा है कितने आपके सममिति होंगे, सममित रेखाएं होंगे। तो देखिए सिंपल सी बात है, एक तो आपका ऐसा जाएगा ये वाला, और एक आपका यहाँ पे ऐसा जाएगा, ठीक है। तो आपका देखिए लिखना पड़ेगा इसमें आपके इसमें चार आपके सममित रेखाएं होती हैं, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं आपका क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए घनाकार ठोस में आकृति में कितने शीर्ष और कितने आपके किनारे और फलक होते हैं। तो अगर मैं घन की बात करूं, आपका घन ऐसा होता है, देख लीजिए चित्र, आप यहाँ पे देखिए ये आपका चित्र बनता है आपका, और इसमें आपके ये पॉइंट आपके जुड़ते हैं। तो आपका यहाँ पे ये पूछा गया है कि इसमें कितने आपके शीर्ष होंगे। तो शीर्ष मतलब आपका ये होता है कोर, देखिए ये आपका ये हो जाएगा पहला, दूसरा, ये तीसरा और चौथा, ये चार हो गए इधर, और एक इधर और एक यहाँ पे और एक ये और एक ये, ठीक है। टोटल आपके इसमें शीर्ष कितने हुए, आपके आठ हो गए। अब पूछा किनारे कितने होते हैं, तो किनारे की अगर मैं बात करूँ तो आपको देखिए सभी को आपको ये लिखना पड़ेगा। एक आपका यहाँ पे ये हो जाएगा दो तीन चार, इधर तक चार चार आपका होगा, तो चार चार चारों तरफ होगा, चार तीन आपका देखिए एक इधर हो जाएगा, एक इधर होगा और एक इस साइड होगा, तो आपका देखिए बारह टोटल होंगे। और फलक की बात करें यानी आपका सामना, ठीक है, सामना एक फलक आपका ये होगा, एक इसके पीछे, एक इसके पीछे और एक इसके पीछे, और एक इधर होगा, एक इधर। टोटल आपके देखिए यहाँ पे छः आपके फलक हो जाएंगे, ठीक है। तो आप आंसर यहाँ पे लिख दीजिए। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन नंबर आपका देखिए इक्कीसवां, ठीक है। तो इक्कीस क्वेश्चन से आपका यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आता है। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर आपको पाँच अंक दिए जाएंगे। क्वेश्चन इक्कीसवां देखिए लिखा है, दीपा ने एक क्विज प्रतियोगिता में तीस प्रश्न पूछे, सही उत्तर के लिए तीन अंक और गलत के लिए आपको माइनस एक अंक दिए गए। तो उसने यदि उन्नीस सही किए हैं और ग्यारह प्रश्नों के उत्तर उसने गलत दिए हैं, तो बताइए कि कितने अंक प्राप्त किए। अब देखिए यहाँ पे ये पूछा गया है कि अगर आपका सही होता है तो तीन अंक मिलेगा और अगर गलत होता है तो माइनस एक अंक क्या होगा, उसमें से काट दिए जाएंगे। तो देखिए कुल प्रश्न कितने किए, तीस किए। अब तीस प्रश्नों में देखिए उन्नीस उसके सही थे, तो उन्नीस के कितना होगा आपका सत्तावन, यहाँ पे ये हो जाएगा सत्तावन आपके नंबर सही किए। अब उसने कितने गलत किए, ग्यारह, तो ग्यारह नंबर इसमें कट जाएंगे। तो सत्तावन में क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, इलेवन करेंगे, यानी आपका सत्तावन माइनस ग्यारह, तो आपको यहाँ पे निकल कर आएगा देखिए छः और आपका यहाँ पे पाँच, ठीक है। तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा छप्पन, आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे ये देखिए आपका ये निकलेगा आंसर, आप पूरा लिखा गया है सही प्रश्नों के अंक और गलत प्रश्नों के आपके अंक, ठीक है। तो कर दीजिए, आपका यहाँ पे माइनस करेंगे छियालीस आएगा, ठीक है। तो कुल प्राप्त अंक आपके यहाँ पे छियालीस आ जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका आता है बाईसवां, एक वृत्त की परिधि थर्टी वन पॉइंट आपका फोर सेंटीमीटर है। तो ये पूछा गया कि क्षेत्रफल क्या होगा, तो देखिए पाई का मान आपका होता है थ्री पॉइंट वन फोर होता है, तो वृत्त की परिधि टू पाई आर होती है और आर का मान निकालेंगे तो दो, दो सौ उन्नीस पॉइंट एट में देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे आपका चौवालीस का भाग देंगे तो फोर पॉइंट आपका यहाँ पे आंसर निकल कर आएगा। देखिए आपका ये करेंगे तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर बाईस बटे सात पाँच गुणे पाँच करेंगे तो तीन, अब देखिए पाई का मान होता है थ्री पॉइंट वन फोर होता है और पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे तो वृत्त का क्षेत्रफल निकल कर आएगा सेवेंटी एट पॉइंट फाइव वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है, ठीक है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन तेईसवा, यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित व्यंजकों का आपको मान निकालना है, x बराबर दो के लिए मान क्या होगा। देखिए तो पहला देखिए सिंपल सी बात है, x का मान आपको यहाँ पे रखना पड़ेगा, तो आप इसमें देखेंगे तो आप यहाँ पे लिख दीजिए दो प्लस देखिए x के जगह आपको यहाँ पे दो रखना पड़ेगा, तो दो और चार आपका यहाँ पे छः आएगा और फाइव में x का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी पाँच दूनी आपका दस होगा और माइनस तीन करेंगे आपका दस में आपको तीन जाएगा तो आपको सात आंसर निकल कर आएगा। तो आप इसे कर लीजिए। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन आता है चौबीसवां, दो सौ पचास मीटर लंबाई और एक सौ पचहत्तर मीटर चौड़ाई वाले आयताकार बगीचे के चारों ओर बाड़ लगाने का आपका जो दर है बारह रुपये प्रति मीटर है, तो आपको यहाँ पे दर से ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए खर्चा बताना है, तो देखिए आयत की लंबाई आपका हो जाएगा दो लंबाई प्लस चौड़ाई, इसमें करेंगे तो 250 में 175 जोड़ेंगे तो आपका दो गुणे चार सौ पच्चीस यानी आठ सौ पचास मीटर होगा और व्यय कितना होगा बारह रुपये आपका एक मीटर के लिए होता है। तो आप यहाँ पे गुणा कर दीजिए आठ सौ पचास का बारह में, तो आपका दस हज़ार दो सौ रुपये यहाँ पे आपका इसका खर्च हो जाएगा। तो इस प्रकार से पूरे क्वेश्चन आपके यहाँ पे कंप्लीट होते हैं और आई होप आप इसे अच्छे से कर लिए होंगे। एक एक क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, वीडियो को रोक रोक कर और अच्छे से रट लेना, यही पेपर आपका पेपर में देखने को मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।